हेलो दूस्तों, आप देख रहे है लेटेस्ट वर्ल्ड न्यूज इन हिंदी दीवार में छुपकर बैठा था जहरीला सांप, घर तोड़कर निकाला बाहर ओस्ट्रेलिया के टाडन सविले में एक घर के बातरूम में जहरीला सांप मिलने से संसनी फैल गई सांप को बाहर निकालने के लिए घर का एक हिस्सा तक तोड़ा पड़ा दरअसल घर के मालिक ने बातरूम की दिवार के बीच बने एक गैप में छिपे बैठे सांप को देखा तो उसके होश उड़ गए उसने तुरंट स्नेक कैचर को इसकी सूचना दी सांप बातरूम की एक दीवार पर फंसा हुआ था ये इतना लंबा था कि इसे दीवार के बीच से निकालना बेहद खत्रनाक हो सकता था इस वजह से स्नेक कैचर ने बातरूम के एक हिस्से को तुड़वाया जिसके बाद इस खत्रनाक सांप को पकड़ा जा सका सांप पकड़े आए शक्स ने बताया कि ये सांप दुनिया पर मौजूद तीसरे सबसे जहरीले सांप है हालांकि ये शुरुआत में खुद से नहीं दस्ते हैं क्योंकि इनका स्वाभाव काफी शर्मीला होता है